आशक छी आहार न्यामद, जन पते में पहार प्यामद, दरघं प्यामद, या मुस्तफा, या मुझतबा, इरहं लणा, इरहं लणा, तस्दुन नाल बन, हिंद ताज दारिक रा, जन बंद है, नबे मुक्त तारिक रा, पढ़ने और सुनने में आया है, कि दिली के 22 खौजा नामी एक किताब, बाजाबिता जिक्र भी, है कि दिली के जामा मस्जिद से मुच्सिल, मनसूर हिंद, सूफी सरमद, रहमतुला अलिय के कब्र है, जिनका सर, हजरत औरंगजीब ने अनाउलहक की सदा के जुर्म में कलम करवाया था, तारिखी हवालाजात में जिस तरह सरमद, शहीद, रहमतुला अलिय का जिक्र मिलता है, वो हकीकत कम और अफसानवी सूरत कुछ ज़्यादा ही इख्धियार कर गया है, इस पर मुद्जाद के वाकर निगारों ने अपनी तरफ से इसमे कुछ ज़्यादा ही मुबालगा आराई से काम लिया है, जिसके बाइस असल हकाइक गुम होकर अफसाना बन गे हैं, इस दरगा और सूफी बुजर्ग के ताईएं एहलियान हिंद का जजबए अकीदत दीदनी है, यूं तो खजरत सूफी सर्मद शहीद रहमतुला अले को सर्मदी जिन्दगी मिली थी, वो जो भी हो, लेकिन इसके पसे परदा इश्ग की शूरिश और उफ्ताद की गिरानी कारफ़र्मा थी, जिसकी वजह से वो मर के भी जावेदा हो गए, और इश्ग में इसकी कलमोराब भी काईम है, ये भी कहा चाता है कि आलम तसवुफ की शायद सबसे बड़ी पहली का नाम सर्मद शहीद रहमतुला अले हैं, ये शख्सियत जिस गदर मारूफ और मकबूल खलाइक है, लेकिन इसके तारूफ का अश्र अशीर भी हमारे पास मौजूद नहीं है, बलकि जो कुछ मुस्तनद तारियखी हवालू से मिलता है, वो चंद सत्रू में खत्म हो जाता है, बस इतना मालूम है कि वो एरां के मसीही या यहूदी खानदान से तालुक रखते थे, पेशा तिजारत था, लेकिन एक बहुत ही बड़ा लिखा आलिम शख्स भी था। ये रईस ताजर घोडूं की तिजारत करता हुआ हिंदुस्तान आया, जिसका शहर ठट उस वक्त तिजारत का बड़ा मरकस था। इस सूफे बुजरुक के ताईई एहलियान हिंद का बिला मजहबों मिलत अकीदा, प्यारों महबत की रोशनी बिखेरता है। काम में तो थोड़ा था मेरा दिक्कति लेकिन वह सही हो गया। अब रिष्टेगे में जब आए हैं तो करेंगे। इस सब्सक्राइब के मताबिक सर्मद शहीद रह्मतुला अले, औरंग सेथ के मुखालिब भाई का दौागो था। जो एक सूफी मिजाज शहजादा था। उसका दारशकू से तालुक सर्मद की शहादत का असल बाईस बना। और ये मजजूब सूफी हुकमरां की सियासत का शिकार बन गया। सर्मद शहीद रह्मतुला अले के दौर के मौरेखीन ने उनका नाम या तो लिखा ही नहीं या डर कर सिर्फ चंद अलफाज ही लिखे हैं। इसलिए अपने वक्त की एक महबूब खलाइक शक्सियत का जिक्र सरसरी मिलता है। मौलाना अबुलकलाम आजाद ने अबुलकलाम दहलवी के नाम से सर्मद शहीद रह्मतुला अले पर कुछ लिखा है। और कहा है कि एहदे आलमगीरी में और उसके बाद जिस कदर तजक्रे मिलते हैं उनमें सर्मत शहीद रहमत अलय के अन्वान से चंद सत्रे ही मिलती है अजीम अलमर्तबत इन्शपरवाज मौलाना आजाद लिखते हैं कि सर्मत शहीद रहमत अलय का खानदानी बेशात तिजारत था एरान से तिजारती माल लेकर वो हिंदोस्तान की तरफ बढ़े मगर ये इरानी ताजर नहीं जानते थे कि हिंदोस्तान में पहुँचकर उन्हें किस तिजारत में अपना सर्माया लगाना पड़ेगा आप रहमत अलय की दर्गाह पर हर मजहब के लोग हाजरी देकर बारगाहे इलाही में हाथ उठाते हैं सबकी मननते पूरी होती हैं लोग चादरे चाहाते हैं और लोगों की अलग अलग विशेज होती हैं जो की अपने विशेज सरकार के बारगाह में आते हैं कुछ खत के थ्रू बोलते हैं कुछ जुबानी बोलते हैं तो सबके अपनी अपनी मक्सदें, सबके मुरादे काम्याबी होती हैं और फिर से आते हैं वो अपनी मुरादे को कंप्लीट होने के बाद देना अप्टर अप्टर यूस्ट कंफर अल्वी से कंप्लीटेट एक रवायत के मुताबिक जब हजरत सूफी सर्मद शहीद रहमतुला अल्य को शहादत गह ले जाया जा रहा था तो तमांग शहर तूक बढ़ा, रास्ता चलना दुश्वार हो गया जब जला तल्वार चमकाता हुआ आगे बढ़ा तो सूफी सर्मद रहमतुला अल्य ने मुस्कुरा कर उस से नजर मिलाई और कहा तुझ पर कुर्बां आओं, तुझ पर कुर्बां आओं, आओं आओं, जिस सूरत मैं भी आओं, मैं तुम्हें खूब पहचानता हूँ जब सर्मद शहीद रहमतुला अल्य ने ये शेर पढ़ा और मर्दानवार सर तलवार के नीचे रख दी और जान दे दी हजरत सूफी सर्मद शहीद रहमतुला अल्य दिली की जाम मस्चिद के पहलू में कतल के गए और वहीं दफन कर दी गए यहां एक दरगाह काईब की गई जो अकीदत का मर्कज है जनाब मुहम्मद अन्वर जुबैरी मुझद दी ने अपनी इस किताब सर्मद एक समंदर पर तहकीक भी लिखी है और मौलाना के बयां पर जिराख भी की है मगर इन सबसे बड़ा यादगार कारणामा रुबायात का उर्दू जुबा में शेरी तर्जुमा है अफसोस की सर्मद शहीद रहमतुला अलाई जैसी असमत हमारे लिए अचनबी ही है सियासत दौरान ने इसको गुम करने की कामयाब कोशिश की है गंगा जमना तेहजीव जो है यही हमारे हिंदोस्तान की पहचान है और जो इसमें ये अलग अलग तरीके के बड़े खुश्वत खुश्वत फूल है ये गुंचा जो बन गया है इसको दुनिया देखती है और दुनिया इनी की वज़े से पूरे हिंदुस्तान में भूमने आती है। आज दिली के अंदर 22 खौज़ाओं की चोखट है जिन में से एक ये भी हैं और हम इनको दिल से हमेशा हमेशा के लिए बहुत याद करते हैं और इनकी हिदायतों पर अमल करने की कोशिश करते हैं इसलामी तारीख कवा है कि तसवफ और सूफित ने हमेशा अमन और आलम के कयाम और इतहाद अम्मत की बका में मौसर रूल अदा किया है सूफिया आउमत ने बिला तफरीग मजहब मिलत इनसानियत को मौरिफत खुदा के जाम से सेराब किया दोस्तान में तमाम सुफिखान काहें इंसानियत की फलाह औ इसलाह का तर्स देती रही है दरहकीकत तसवुफी इसलाम की वो रुह रवा हैं जिस से अमन और मुहबत के फूल खिलते हैं यही मेरी बन्दगी है यही मेरी पूदा आजोती मादा के यमी थेव सच जमीन तास्मान कंगई तस्ब मंगई तो सुई में दिये सुयल रूशुम हंगत मंगई अधकस्ब मंगई तो कुस में दिये जिसने साथ जमी पैदा किये और आस्मा पैदा किया उससे मैं मागूं और सिर्फ वही देने वाला है जब वो रूट जाए फिर मैं किस से मागूं और कौन मुझे देगा